सो हेलो गाइस तो कैसे हो आप सभी लोग? तो आप सभी का स्वागत करता हूं गाइस एक और नई वीडियो में और लेकर के आ चुका हूं एक और फ्री शॉट का रिव्यू जो कि आप सभी को पसंद आए तो कमेंट कर देना और रेटिंग वगैरह आप लोग दे देना। बाकी यार ये वीडियो आप सभी को बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल के ऊपर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पे आपको ई स्पोर्ट्स से रिलेटेड अच्छे अच्छे शॉर्ट्स के मैं वीडियो लेके आने वाला हूँ और गेम प्ले वीडियो भी आते रहते हैं तो उसको भी चेकआउट कर लिया करो। तो गाइस आज जो शॉट है गाइस उस शॉट का नंबर है 164 जो कि गाइस अवेलेबल है सारे ही बल्लेबाज के पास। और शॉर्ट मैप पे आने के बाद ये शॉट जो है आपको फ्रंट फुट और बैक फुट दोनों ही एरिया पे देखने को मिल जाते हैं। तो आपका जहां मर्जी भाई वहां पे आप लोग इस शॉट को सेट कर सकते हो। तो मैंने बैक फुट से 164 सेव करके रखा है, तो यहाँ पे आप लोग सेव करके आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर चलो भाई हम लोग चलते हैं यहाँ पर गेम के अंदर और मैच में इस शॉट को टेस्ट करते हैं। तो मुजीब रहमान पहला ओवर करेंगे और ये पहली गेंद मैंने फील्डर को सर्कल से बाहर रखा हुआ है और यहाँ पर देखो परफेक्ट टाइमिंग हुआ है, लेकिन सर्कल के बाहर वो फील्डर एग्जैक्ट पोजीशन पे तना था, इस वजह से कैच के लिए जा रहा था, लेकिन कैच हुआ नहीं है। लेकिन टाइमिंग यहाँ पे आराम से देखने को मिल चुका है। अगली गेंद यहाँ पर फुल पेस के साथ गेंद आ रही है और इस बार दूसरा था और पावर प्ले वाला फील्डिंग इस बार मैंने सेट करके रखा है ताकि मिस टाइम वगैरह हो तो भी आपको पता चल जाए कि कैसा शॉट है। अब यहाँ पे कैरम गेंद था भाई, कैरम गेंद कनेक्ट नहीं करता है आ, देखा जाए नॉर्मली तो। बाकी हाँ लेट टाइमिंग के ऊपर कभी कभार कैरम गेंद भी कनेक्ट हो जाता है और उस पर आउट हो सकते हो। यहाँ पर देखेगा स्टॉप स्पिन गेंद थी, अच्छी तरीके से कनेक्ट हुआ और चौका मिलेगा। अब यहाँ पे शॉट को खेलने के लिए भाई पोजीशन आप लोग नोटिस कर लेना कि भाई पोजीशन यहाँ पे क्या रख रहा हूँ मैं और क्या पोजीशन के रखने की वजह से यहाँ पे शॉट बार बार कनेक्ट हो पा रहा है, क्योंकि शॉट में यार पोजीशन का बहुत खेल है। तो अगली गेंद यहाँ पे देखा जाए तो डिफ्टर आरम यहाँ पे करने की कोशिश है और यहाँ पे एज लगा है, तो इस शॉट के ऊपर एज भी थोड़े बहुत कभी कभार लग सकते हैं। अब चले अक्षर पटेल आए बॉलिंग करने के लिए और यहाँ पे दूसरा गेंद था और बहुत ही अर्ली खेल बैठे हैं। वैसे कनेक्शन इस शॉट के ऊपर काफ़ी बढ़िया बन रहा है, जहाँ तक मैंने इस शॉट को यूज़ करा है तो कनेक्शन इस शॉट के ऊपर आपको बढ़िया देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे गुड लेंथ से थोड़ी सी आगे की तरफ गेंद है, दूसरा इस बार करा है और बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे कनेक्शन बना है और बिल्कुल परफेक्ट टाइमिंग यहाँ पर देखने को मिला है। तो इस शॉट को खेलने के लिए आप गेंद के पिचिंग से जस्ट एक स्टेप आगे जाकर खड़े हो जाइए। अगर गेंद बाहर की तरफ स्पिन कर रहा है तो आराम से आपका शॉट कनेक्ट हो जाएगा। और ये शॉट टॉप स्पिन ड्रिफ्टर आराम लेग स्पिन दूसरा सब पे कनेक्ट होता हुआ देखने को मिल जाएंगे आप सभी के लिए। तो यहाँ पे यॉर्कर के ऊपर अगर शॉट को हम ट्राई करते हैं तो यॉर्कर के ऊपर हम कितना भी ट्राई कर ले भाई यॉर्कर कनेक्ट नहीं होने वाला है। अगली गेंद फुल लेंथ ट्राई कर लेते हैं तो भाई फुल लेंथ के ऊपर भी ये शॉट जो है कनेक्ट नहीं करेगा, तो बिल्कुल इधर ट्राई मत करना। अब यहाँ पे अगर कोई आपको लेग साइड से ड्रिफ्टर आराम करके फंसाने की कोशिश कर रहा है तो यहाँ पर ये शॉट बहुत काम आ सकता है, क्योंकि इस पे कनेक्शन यार काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है।
अगले गेंद यहाँ पर दोबारा से एक दूसरा था, लेट टाइमिंग हुआ है, लेकिन चौका यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस शॉट के ऊपर टाइमिंग की बात करें तो हल्का सा आपको लेट ही खेलना है। बाकी आपको यहाँ पर कनेक्शन देखो, क्या ही शानदार कनेक्शन बना और यहाँ पर छक्का भी देखने को मिल जाएगा। तो इस शॉट के ऊपर टाइमिंग थोड़ा सा लेट करना है। बाकी यहाँ पे दूसरा के अकॉर्डिंग जो टाइमिंग होते हैं वो आपको ध्यान देना है कि दूसरा पे कैसे टाइमिंग करना है और कौन से बॉलर का क्या पेस देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि मुजीब रहमान हो गया, अक्षर पटेल हो गया, तो इन दो बॉलर का यार पेस काफ़ी डिफरेंट है। तो इसके हिसाब से आपको अपने खुद के हिसाब से टाइमिंग एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे। बाकी शॉट की टाइमिंग की बात करें तो शॉट हल्का सा जस्ट लेट है। अगली गेंद यहाँ पे फिलहाल गेंदबाजी करे तबरेज़ शम्सी और इसकी फ्लिपर गेंद कनेक्ट नहीं करने वाला है। अब लोग का, आप यार काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि यार देखो 147 तो यार फ्लिपर लेग स्पिन सब कनेक्ट करता है, लेकिन 147 यार कई लोगों को अच्छी तरीके से रिजल्ट नहीं दे आ, नहीं दे पाता है जो यार वो चाहते हैं बंदे लोग। जैसे मैं भी यार 147 यूज़ करता हूँ तो मेरे लिए उस शॉट की बार बैंड बजने फिक्स होते हैं। तो यहाँ पे ये शॉट काम आ सकता है जिन लोग को 147 यूज़ नहीं करना है। फिलहाल यहाँ पे टॉप स्पिन था, अच्छी तरीके से कनेक्शन बनता हुआ नजर आया है। अगली गेंद यहाँ पे चौथी गेंद है ओवर के अंदर और यहाँ पे देखो लेग स्पिन गेंद थी, बढ़िया तरीके से कनेक्ट कर दिया, चौका मिल जाएगा। वैसे देखा जाए तो पता होगा आपको कि भाई देखो अगर कैरम कनेक्ट नहीं कर रहा है तो आप 95% श्योर होके ना दूसरा के लिए खेलोगे तो भाई अगर दूसरा आया तो रिजल्ट भी आपके बिल्कुल ही पक्ष में देखने को मिलेगा। तो ये भी एक बेहतर है कि अगर आप स्पोर्ट टूर्नामेंट टूर्नामेंट वगैरह खेलते हो और चाहते हो कि भाई मैं विकेट भी बचाऊँ और रन्स भी थोड़े बहुत बन जाए पावर प्ले में, तो इस तरीके के शॉट आप थोड़े बहुत रख सकते हो जहाँ पे आपके बैंड बजने के चांस थोड़े से कम हो। अब यहाँ पे अगली गेंद फिलहाल क्रिस वोक्स की ओर से और बढ़िया connection, slower straight good length के ऊपर और इसके पास तो गाइस देखो बाउंस भी काफ़ी हाई है, लेकिन यहाँ पे देखो कनेक्शन बहुत बढ़िया बना है। अगले गेंद फिलहाल गेंद की पिचिंग से एक स्टेप आगे हैं और ये देखो टाइमिंग बहुत आसानी से कर दिया है और ये फील्डिंग पावर प्ले वाली फील्डिंग है जो मोस्टली बंदे लोग यूज़ करते हैं क्रिस वोक्स के लिए, स्लोअर स्ट्रेट के लिए। अगली गेंद यहाँ पे थोड़ा सा आगे की तरफ कर है और यहाँ देखो यहाँ पर भी कनेक्शन बन चुका है इतने नीचे वाली गेंद पे, लेकिन इसका बाउंस भी काफ़ी हाई है। अब की बार थोड़ा सा और आगे की तरफ हम फुलर लेंथ डालेंगे और देखेंगे कनेक्ट होगा नहीं होगा। जी हाँ भाई कनेक्शन तो बना है लेकिन एज लगा है। वैसे ट्राई मत करने से लेंथ के ऊपर एज रख के भाई विकेट के ऊपर भी जा सकता है ये शॉट। तो इस तरीके के लेंथ पे आप कभी कभार ट्राई करना। देखो इस पर कनेक्ट तो हुआ है लेकिन स्लोअर गेंद था, टाइमिंग हुआ नहीं है। तो यहाँ पर टाइमिंग करते तो यहाँ पर चौका देखने को मिल जाता है। वैसे इस शॉट के ऊपर एक दिक्कत ये है कि ये शॉट रिवर्स स्विंग गेंद पे प्रॉब्लम कर सकता है लो बाउंस वाले बॉलर के अगेंस्ट। जी हाँ, यहाँ पर जैसे मान लो ट्रेंट बोल्ट है, अब इसके अगेंस्ट रिवर्स स्विंग खेलने की कोशिश करोगे तो ये कनेक्ट नहीं करने वाला है। तो बस इस शॉट के अंदर मुझे ये समस्या लगी है फास्ट बॉलर के खिलाफ। बाकी ये शॉट देखा जाए ओवरऑल काफ़ी बढ़िया लगा मुझे, कटर हो गया, स्विंग हो गया, स्लोअर स्ट्रेट के लिए तो भाई काफ़ी बढ़िया शॉट है ये। तो आप लोग इस शॉट को जरूर रख सकते हो और रेटिंग दे सकते हो। फिलहाल चलो अपन चलते हैं अगली गेंद के ऊपर और देखो इस साइड से नेगेटिव गेंद करने की कोशिश है और यहाँ पे स्विंग गेंद थी, बढ़िया तरीके से कनेक्ट हो गया। वैसे टाइमिंग थोड़ा सा लेट ही करना है और यहाँ पे टाइमिंग लेट नहीं करेंगे तो भाई अर्ली शॉट होगा और इसकी वजह से आप सर्कल में कैच आउट हो सकते हो। और देखो अगर अर्ली टाइमिंग होगा, सर्कल में फ़िल्टर होगा तो बचने का देखो भाई कोई भी चांस आपको नहीं मिलेगा। तो जितना हो सके आप लेट ही खेलने की कोशिश करना ताकि आपका सर्कल एटलीस्ट क्लियर हो जाए यहाँ पे। फिलहाल अगले गेंद रिवर्स स्विंग गेंद, अगर देखो सामने वाली टीम यहाँ से अगर रिवर्स स्विंग और स्विंग करता है ना लेग साइड से, तो यहाँ पे आप ये भी शॉट का यूज़ कर सकते हो कि रिवर्स स्विंग गेंद के लिए पहले आप एक स्टेप आगे आ जाओ। अगर रिवर्स स्विंग गेंद हुआ तो लेग साइड होने की वजह से वो ऑटोमेटिक वाइड गेंद होगा और स्विंग गेंद होगा तो बैट से वो कनेक्ट कर जाएगा। तो इस तरीके से भी आप इस शॉट का यूज़ कर सकते हो अगर इस तरह से आप पैतरे का यूज़ करोगे तो। तो यहाँ पे देखो गाइस अगला शॉट काफ़ी बढ़िया तरीके से कनेक्ट हो गया, मिडल हो गया और यहाँ पे मिलेंगे भाई पूरी तरीके से छह रन। और मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड यार पता होगा आप सभी को कितना बड़ा ग्राउंड है, इस पे छक्के निकालने लॉन्ग साइड पे कितना डिफिकल्ट होता है। तो इस तर यहाँ पे ये शॉट काफ़ी बढ़िया कनेक्शन दे रहा है और इसका कनेक्शन रेट काफ़ी अच्छा है। टाइमिंग जस्ट आपको थोड़ा सा लेट करना है और अगर लेट करोगे तो भाई आपके रिजल्ट भी काफ़ी बेहतर होगा। तो आप लोग शॉट को कुछ दिन यूज़ करो और कुछ दिन यूज़ करके देखो क्या ये शॉट रखने लायक है या नहीं है। बाकी आप लोग इस शॉट को यार कितना रेटिंग देना चाहोगे कमेंट करके मुझे बताना। बाकी यार ये वीडियो आप सभी को बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मैं आप लोगों के सारे कमेंट देख रहा हूँ कि कौन कौन से शॉट के आप लोग डिमांड कर रहे हैं, तो वेट करो, उस सारे शॉट का रिव्यू अपन जरूर लेके आने वाले हैं। तो चलो गाइस यार मैं मिलता हूँ आप सभी के साथ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching guys.